हेलो दोस्तों, VIVO S1 इसका मॉडल है। अगर आपका पास में S1 Pro, Z1, Z1 Pro, चाहे किसी भी मॉडल वीवो का, अगर इस तरह प्रॉब्लम हो रहा है, जैसे ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाना, कॉल करने का टाइम में ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो रहा है, कैमरा ओपन करने का टाइम में स्विच ऑफ हो रहा है, और कभी बैटरी 80%, कभी 10%, कभी 90 में आके भी स्विच ऑफ हो रहा है। यहाँ पे देखो बैटरी 2% चार्ज है, यहाँ पे देखो 2%, ओनली 2%। और ये देखो अभी ऑन तो हो गया, जैसे हम कहीं पे कॉल करेगा तुरंत स्विच ऑफ हो जाएगा। यहाँ पे देखो स्विच ऑफ हुआ, फिर ऑटोमेटिकली ये ऑन होगा। उस इस तरह प्रॉब्लम हो रहा है, ये हर टाइम हो रहा है। बैटरी 90% है फिर भी स्विच ऑफ हो रहा है, बैटरी 10% है फिर भी स्विच ऑफ हो रहा है। कभी स्क्रीन में बैटरी दिख रहा है 2%, कभी 90%, कभी 50%, उस इस तरह इसमें प्रॉब्लम हो रहा है। मॉडल से कुछ मतलब नहीं है, आपका पास में किसी भी मॉडल हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो 2% चार्ज है ना, अभी फ़ोन को मैं स्विच ऑफ करके चार्जर लगा के देखूंगा अभी कितना परसेंट चार्ज है इस फ़ोन में। मोबाइल ऑन कंडीशन में कितना परसेंट देख रहा है, 2% आपने देखा है। तो यहाँ पे देखो मोबाइल को स्विच ऑफ किया, अभी चार्ज में लगाया, आप देखते हैं कितना परसेंट आ रहा है। यहाँ पे देखो 79%। एक्चुअल में बैटरी में चार्ज कितना है, 79% है। और जब हम इसको ऑन करते हैं तो कितना शो होता है, ओनली 2%। अभी मैं और एक बार आपको ऑन करके चेक करके दिखाऊंगा, देख लेना, दोबारा से प्रॉब्लम को देख लेना। और ये वीडियो देखने का बाद में अगर आपका फ़ोन में भी ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है तो आप लोग 110% इसको ठीक कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे देख लो 2%, अभी भी 2% है। फिर से इमरजेंसी कॉल करके दिखाऊंगा आपको। यहाँ पे देखो, और इमरजेंसी कॉल क्यों कर रहा है, क्योंकि इसका जो पासवर्ड है मुझे मालूम नहीं है, इसलिए इमरजेंसी कॉल कर रहा है। चाहे आप इमरजेंसी कॉल करो या कोई और कॉल करो, कॉल तो कॉल ही होता है। ये कॉल करने से मोबाइल रीस्टार्ट हो रहा है, स्विच ऑफ हो रहा है। अगर ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है तो तुरंत आप किसी Mobile Repair शॉप में जाओ और इसको ठीक करवाओ।
और ऐसा केस में आपका जो फ़ोन है ना, ये चार्जर लगा के जब आप यूज़ करेंगे तो नब्बे परसेंट मोबाइल चलता है, टेन परसेंट मोबाइल नहीं चलता है। टेन परसेंट मोबाइल चार्जर लगाने से भी आपका सेम कंडीशन में होते रहता है। और ये जो प्रॉब्लम है, ये कॉमन प्रॉब्लम है, ये किसी भी फ़ोन में होता है। कोई कोई फ़ोन में थोड़ा जल्दी होता है, कोई कोई फ़ोन में दो चार पाँच साल बाद में होता है। लेकिन ये प्रॉब्लम आपका फ़ोन में भी आएगा ही आएगा हंड्रेड टेन परसेंट कभी ना कभी। तो ये जो प्रॉब्लम है कौन कौन भाई का साथ हुआ है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बोलिए। और जिनका अभी तक नहीं हुआ है उसका भी होगा, होगा तो हंड्रेड टेन परसेंट कभी ना कभी। अगर आपका फ़ोन ये दस पंद्रह बीस पच्चीस हज़ार का अंदर में है तो। और जो ज़्यादा प्राइस का फ़ोन होता है उसमें इतना जल्दी ये प्रॉब्लम नहीं आता है, क्योंकि उस फ़ोन में बैटरी फ्यूज़ बोल के कुछ होता ही नहीं है, ठीक है ना। जैसे ये सब फ़ोन में बैटरी फ्यूज़ लगा दिया है कंपनी ने, तो ज़्यादा रेंज का फ़ोन में बैटरी फ्यूज़ तो देखने के लिए नहीं मिलता है, डायरेक्ट उसका बैटरी ख़राब हो जाता है। और ये जो फ़ोन है, ये सब फ़ोन में बैटरी आप लोग रिपेयर कर सकते हो। और ये प्रॉब्लम होता है बैटरी से। मैंने जितने भी प्रॉब्लम के बारे में बताया आपको, हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है, बैटरी। आप चाहे तो बैटरी को रिप्लेस कर सकते हो, नहीं तो इसी बैटरी को आप रिपेयर कर सकते हो। बस आपको थोड़ा सा ही काम करना पड़ता है, बैटरी को खोलना पड़ता है, बैटरी का सर्किट को बाहर निकलना पड़ता है। और ये सर्किट में एक तो छोटा सा फ्यूज़ रहता है, ये जो फ्यूज़ है इसको आप निकल के डायरेक्ट शॉर्ट कर सकते हो, या तो जंपर कर सकते हो। शॉर्ट करना जंपर करना सेम ही होता है। यहाँ पे देखो फ्यूज़ कौन सा है, देखने के लिए कैसे होता है, यहाँ पे देखो, ये देखो साइड में जो है ये पी एल के जैसा देखने के लिए मिल रहा है। इसको आप लोग निकल के शॉर्ट कर दीजिए। आपका ये स्विच ऑफ का रिलेटिव जितने भी सारे प्रॉब्लम होगा, हर एक प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा आपका। इस तरह निकलना है और इस तरह इसको शॉर्ट करना है, बस आपका प्रॉब्लम सॉल्व, और कुछ भी काम नहीं करना है।
तो दोस्तों ये जानकारी आप लोगों को कैसा लगा है, अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। अगर पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना चैनल को। इस तरह का वीडियो हज़ारों पड़ा है यूट्यूब पर, हज़ारों लाखों में पड़ा है यूट्यूब पर, लेकिन जिन भाई अभी तक नहीं देखा है उन भाई के लिए ये मेरा वीडियो है। और मेरा बहुत सारे ऐसा भी वीडियो है, उनमें बहुत भाई ने मुझे कमेंट किया है, भाई ये काम करने के कितना प्राइस लेते हैं, कितना प्राइस लेते हैं। मेरे भाई ये आपका आसपास में जो भी शॉप है मोबाइल रिपेयर करने वाला, वो लोग का मूड का हिसाब से होगा। अभी उनका दुकान का किराए का हिसाब से होगा। हर एक दुकान का किराया अलग-अलग होता है। जैसे मेरा दुकान का किराया है दस हज़ार रुपया, उसी तरह आपका वहाँ पे दुकान का किराया कितना है वो आपको मालूम होगा। तो मेरा यहाँ पे अगर ऐसा काम लेके आएगा तो हम ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ तक भी लेते हैं, ठीक है, सीधी सी बात। तो वो आपका दुकान का किराए का हिसाब से और आपका टाइम के हिसाब से ये बिल होता है। ऐसे में तो मोबाइल रिपेयर करने का मतलब कोई फिक्स प्राइस नहीं होता है कि इसका इतना ही चार्ज होना चाहिए, इसका इतना चार्ज होना चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो अपना हिसाब से लीजिए, जितने में आपको सही लगे उतना लीजिए, कुछ दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे देख लो, पहले क्या हो रहा था, टू परसेंट चार्ज शो हो रहा था, है ना, आपने देखा था टू परसेंट। तो अभी ऑन करने के बाद में देखते हैं कितना परसेंट चार्ज यहाँ पे शो हो रहा है। यहाँ पे देखो सेवेंटी नाइन परसेंट, ये आपका ओजी चार्ज है, ठीक है। पहले फेक चार्ज दिखा रहा था टू परसेंट, अभी देखते हैं कॉल करके, यहाँ पे देखो अभी स्विच ऑफ नहीं हो रहा है। अभी आप चाहे कॉल करो, गेम खेलो, कैमरा ओपन करो, कुछ भी करो, आपका फ़ोन अभी स्विच ऑफ नहीं होगा। Thank you so much.